हेलो व्यूवर्स वेल्कम तो अबर चैनल अलवार के पहुंचे या ट्राउजर के पहुंचे की डिजाइन बनाना तो इसके लिए हम यूज करेंगे ये प्लैन वाला गोटा और ये ट्राइंगल वाली लेस अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अब वीडियो अगर आपके लिए हलफुल रहे तो एक लाइक जरूर कर देना आप मुझे फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं मैं अपनी वीडियो की रिल्स फेस्बुक पर भी अपलोड करती हूं तो फेस्बुक पर भी मुझे जरू फॉलो करें चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह इस तरीके से हमने बग्रम ले लिया है इसकी लंबाई या उंचाई कहेंगे यह धाई इंच है अब जितनी चौड़ी महरी बनाते हो उसके अकॉर्डिंग ले लेंगे तो यह 19 इंच का है मैं बनाऊंगी इसमें 7 इंच साथ की महरी तो यह हमने ले लिया इसको के हमने कपड़ा कट कर लिया है इसकी बढ़ा होर्ण कर लिया ने चिपका लें इसको यह उल्टा हिस्साहे का इस तरीके से रखेंगे हम और सीख सलाई लगा दिगे इसको कपड़े के सांथ फिक्स कर लिया अब इसको हम पढ़देंगे और इस पर मार्किंग करेंगे इस तरीकी से पहला निशान लगा लेंगे हम तिर्छा ऐसा इसके बाद हम 1.5 इंच के गेप से मार्किंग कर लेंगे पूरी यह हमने मार्किंग कर ली अब हम लेंगे प्लेन वाला गोटा इस तरीके से धागा चेंज कर लेंगे हम अपना यह देखिए यह हमने पूरा गोटा लगा कर इस पूरे कपड़े को कमप्लेट कर लिया है यह हमने फोल्ड कर लिया अब इसके बाद हम ट्राइंगल वाली लेस लेंगे इसको इसकी उपर रखकर सिलेंगे इलकुल यहां से कपड़े पर रखेंगे इस तरीके से किनारे पर रखेंगे और यह जो ट्राइंगल दिखाई दे रहें यह बहार साइड होना चाहिए यह लगाने के बाद यह जो हमने तैयार किया है बग्रम का पीस इसको इसकी उपर स्टीच करेंगे देखिए नीचे हमने लेस को कम्प्लीट कर लिया है उसके बाद हम यहाँ पर भी लेस का यूज करेंगी इस तरीके से अंदर करते हुए इसको स्लाइट करतेंगे यह कम्प्लीट करने के बाद यहाँ से धागे को और लेस को कट कर लेंगे यह देखिए यह हमारा बॉटम जो है कम्प्लीट हो गया अब हम इसको फोल्ड करेंगे डबल फोल्ड करेंगे कपड़े को, जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसको हटा देंगे यहां से, बराबर से किया कपड़े को, आप जिस साइस की भी मोरे पहनते हैं, उसका मार्किंग कर लेंगे, मैं बनाओगी यहां पर 7 इंच की, ति यह 7 इंच का निशान लगाएंगे और यहां से सिलाई डाल देंगे, यह देखिया हमारा पहुंचा जो है, तैयार हो गया है, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें, ताकि मेरे वीडियो की सबसे पहले आपको मिल सके, थैंक्स पर वाचिंग,